स्वागत है आप सबका live law की इस खास पेशकश Courts Today Hindi में, जहां हम आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताजा अपडेट्स देंगे हिंदी में। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक तो मिल ही जाएंगे, तो जरूर जाइए live law Hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। हरियाणा सरकार ने पंजाब हरियाणा सीमा पर इक्कीस फरवरी को जान गंवाने वाले इक्कीस साल के प्रदर्शनकारी किसान की मौत की न्यायिक जांच के पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देते हुए supreme court में एक विशेष अनुमति याचिका दायर की है। Supreme court की वेबसाइट पर उपलब्ध मामले के विवरण के अनुसार तत्काल अपील ग्यारह मार्च को दायर की गई थी। हालांकि यह अभी भी डिफेक्ट सूची में है। दूसरे शब्दों में रजिस्ट्री ने इसे लिस्टिंग के लिए मंजूरी नहीं दी है। Supreme court ने गुरुवार चौदह मार्च को अजीत पवार गुट से पूछा, जिसे भारत के चुनाव आयोग द्वारा आधिकारिक तौर पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एन सी पी के रूप में मान्यता दी गई है, वे प्रचार सामग्री में पूर्व N C P supremo Sharad Pawar की तस्वीरों का उपयोग क्यों कर रहे हैं। कोर्ट ने अजीत पवार समूह से यह हलफनामा दायर करने को कहा कि वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से शरद पवार के नाम का इस्तेमाल नहीं करेंगे। कोर्ट ने मौखिक रूप से यह भी सुझाव दिया कि अजीत पवार समूह चुनाव के लिए घड़ी चुनाव चिन्ह के अलावा किसी अन्य प्रतीक का उपयोग करें ताकि कोई भ्रम ना हो। Supreme court ने उपेंद्र नाथ दलाई को निर्देश दिया, जिनके खिलाफ अदालत द्वारा लगाए गए जुर्माने का भुगतान ना करने के साथ साथ अपमानजनक टिप्पणी करने के लिए अवमानना कार्यवाही चल रही है, कि उन्हें सोमवार तक वापस हिरासत में लिया जाए। जस्टिस सी टी रवि कुमार और जस्टिस राजेश बिंदल की खंडपीठ के समक्ष मामले की उत्पत्ति दलाई द्वारा सत्संग के संस्थापक श्री श्री ठाकुर अनुकुलचंद्र को परमात्मा घोषित करने के लिए जनहित याचिका यानी पी I L दायर करने में निहित है। इस जनहित याचिका को शीर्ष अदालत ने एक लाख रुपए का जुर्माना लगाते हुए खारिज किया था। Supreme court ने बुधवार को कहा कि किसी भी वैधानिक प्रावधान के उल्लंघन के बिना स्थानांतरण योग्य पद पर बैठे राज्य कर्मचारी के कहने पर स्थानांतरण के आदेश में अदालत द्वारा हस्तक्षेप अस्वीकार्य है। उच्च न्यायालय की डिवीजन बेंच के निष्कर्षों को पलटते हुए बेंच में शामिल जस्टिसेस जे के महेश्वरी और संजय करोल ने उच्च न्यायालय के एकल न्यायाधीश के निष्कर्षों को बहाल करते हुए कहा कि एक राज्य कर्मचारी का स्थानांतरण आदेश एक सार्वजनिक प्रतिनिधि जैसे विधानसभा के सदस्य यानी एम एल ए के कहने पर जनहित में जारी किया गया था, तब तक स्थानांतरण आदेश स्वयं खराब नहीं होगा जब तक कि स्थानांतरण का ऐसा आदेश दुर्भावनापूर्ण ना हो या वैधानिक प्रावधानों का उल्लंघन ना करता हो।
ये देखते हुए कि चिकित्सीय लापरवाही के अलावा ये धोखाधड़ी का मामला है, पंजाब और हरियाणा high court ने मैक्स सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल और उसके हृदय रोग विशेषज्ञ के खिलाफ समन आदेश को रद्द करने से इनकार कर दिया है, जिन पर कथित तौर पर सस्ता पेसमेकर लगाकर मुनाफा करने का मामला दर्ज किया गया था। ऐसा मुनाफा जिसके परिणाम स्वरूप मरीज की मृत्यु हो गई। न्यायमूर्ति दीपक गुप्ता ने कहा, घोर चिकित्सीय लापरवाही के मामले के अलावा ये याचिकाकर्ताओं यानी मैक्स हॉस्पिटल और डॉक्टर द्वारा साजिश के तहत की गई धोखाधड़ी का मामला है। कोर्ट ने कहा कि अस्पताल के हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर सुधीर सक्सेना ने रिश्तेदारों द्वारा दी गई सहमति के अनुसार लगभग साढ़े चार लाख रुपए की लागत वाला biventricular triple chamber pacemaker लगाने की योजना बनाने के बावजूद इसके बजाय एक सस्ता डबल चेंबर पेसमेकर लगाया जिसके जिसकी लागत केवल पैंतालीस हजार रुपए थी। दिल्ली high court ने चौदह मार्च को एक लाख रुपए की कॉस्ट के साथ एक विचित्र मामला खारिज कर दिया। एक लिटिगेंट कुंवर महेंद्र ध्वज प्रसाद सिंह द्वारा दायर अपील, जिन्होंने कई क्षेत्रों पर संपत्ति के अधिकार का दावा किया है, जो आगरा, यमुना और गंगा नदियों के बीच मेरठ और दिल्ली, गुरुग्राम और उत्तराखंड के पैंसठ रेवेन्यू एस्टेट सहित अन्य स्थानों पर हैं। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति मनमीत प्रीतम सिंह अरोड़ा की डिवीजन बेंच ने एकल न्यायाधीश के आदेश को बरकरार रखा, जिसने सिंह की याचिका को दस हजार रुपए की लागत के साथ खारिज कर दिया था। सिंह ने केंद्र सरकार को उनके दावे वाले क्षेत्र के लिए उनके साथ मर्जर करने और उन्हें उचित मुआवजा देने का निर्देश देने की मांग भी की थी। ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी website W W W dot live law dot in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। live law hindi पे आपको हिंदी में सारी ताज़ा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और केवल नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।